हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो निशा मदूरिमारी डिफाइन रेसिपीस चैनल आज हम बनाने जा रहे हैं मैंगो जेली जो कि बच्चों को बहुत पसंद आती है बिल्कुल कच्चा मैंगो चौकलेट जो होती है उसके जैसी तेस्ट इसकी लगती है बच्चों को बहुत पसंद मैं यहuna शीरा चीनी जाओएगी है इस बनाना बहुत ही आसनों है और बहुत ही कम समय में यह जेली बन जाती है तो चलिए हम इसे सबनाना स्टर्ट करते है इसी बनाने के लिए हमने 100 ग्राम चीनी ली है आधा कप्चीनी है यह लिए और हमने आधा लिटर पानी लिए है अबि हमने this karno car अ इसका चिलका उतार कर इसका पर त्यार करने के लेंगे दिखे मेरbert त्यार कर लिए अइसे मिक्सिमें से चलाया है अब अधर ने वे हच्छ अगर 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 एड़ कर देंगे थोड़ा सा फूड कलर डालेंगे हम अधीर हमनी यह यह उसकिया है इसे भी mix कर देंगे अब हम इसे 5 से 7 मिनिट के लिए अच्छे से फखने देंगे देखिए अच्छे से उबल चुका है यह set करने के लिए ready है इसे एक बॉल में हम ढलेंगे बचा हुआ ama mixата एक आइस– ट्रें में डाल देंगे अब इस सारा हमने एक बॉल में और आइस ट्रे में सेट कर लिया है इसे अभी हमें फ्रीज में रखना है 15-20 मिनिट के लिए अभी देखें 15-20 मिनिट हो चुके है कितने अच्छे से हमारे जेली सेट हो गई है एक दम ट्रांस्पेरेंट जेली लग रही है इसे हमें लिएन्य किनारों से थोड़ा सा लूज कर लेंगे जाएथि इस और और यक्ट हैchu किनारों करूँए safe कि यूद्र जेली बन कर तयार हो गई है एकदम सुंदर लग रही है, कलर भी बहुत सुंदर आया है इसका, अभी हम यहाईज ट्रे में जो रखा है, इसमें से निकाल लेंगे जेली को, देखिए, भी बहुत सुंदर लग रहा है, यह भी मैं आपको निकाल कर दिखाते हूँ, इतना सुंदर ट्रांसफरेंट जेली इसे भी मैं अभी सारे निकाल लूँगी देखिए अभी हमारी ये जेली निकल गई है कितनी सुन्दर लग रही है आप इसे जरूर ट्राइ किजिए बहुत ही आसान रेसिपी है ये अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब सब्सक्राइब जरूर कीजिए साथ में जो बेल आइकन दिया है उसे भी प्रेस कीजिए ताकि आपको हमारे नए वीडियो की जानकारी सबसे पहले मिल सके तब तक के लिए नए वीडियो में नए रेसिपे के साथ फिर मिलते हैं नमस्ते